दोस्तो इनसान सोचता है कि पैसा हो तो मैं कुछ करके दिखाऊं और पैसा कहता है तू कुछ करके दिखा तो मैं आऊं तो दोस्तो ये कावत पूरी तरह फिट बैठती है दुबई पर जी हाँ आपको बता दें आज से 50 साल पहले दुबई कुछ ऐसा दिखता था बाते भी हैं जो सायदी आप जानते होंगे तो चलिए जानते हैं दुबई से जुड़े कुछ ऐसे ही राज जो आपको बिलकुल भी पता नहीं होगा दोस्तो जैसे कि हम सबी जानते हैं कि दुबई में सर्या कानून लागू होता है जैसे की ऐ विवाहित महीला और पुरुस होटल के कम्रे में एक साथ नहीं रह सकते और बिना साधी के सेक्स भी नहीं कर सकते और तो और आप यहां सोट कपडे भी नहीं पैंन सकते साथ ही आप अपने पार्टनर का हाथ पकड़ कर खुले में नहीं चल सकते खुले में किस नहीं कर सकते ऐसा करने पर आप हवालात के पीछे जा सकते हैं दुबई में आपको बिना डाक्टर की परची के दवाया नहीं मिलेंगी इसलिए परची को साथ रखें क्योंकि दवायों द्वारा नसा भी किया जाता है अगर आप वहां दवायों के साथ पकड़े गए और आपके पास उन दवायों की परची नहीं हो तो आप पर कानूनी कारवाई की जा सकती है और इस मामले पर आपको चार साल तक की जेल भी हो सकती है सराप पीने का भी लाइसेंस अगर आप सराप पीने के सोकीन है तो आपको सराप पीने और खरीदने के लिए लाइसेंस लेना होगा नहीं तो आप अपनी इस आदत को कुछ दिनों के लिए बैन लगा दीजे क्योंकि दुबई में सराप पीना सक्त मना है यहां तक कि बिना लाइसेंस के सूपर मार्किट और जर्नल इस्टोर पर जाकर भी सराप नहीं खरीज सकते दुबई दुनिया का एक मात्र ऐसा सहर है जिसके निवाचियों को इंकम टैक्स नहीं देना पड़ता दुबई में आप राजनेतिक इमार्तों और सैन्ने इमार्तों की फोटो नहीं खीश सकते किसी अंजान रेक्ती की भी बिना उसकी इजाज़त से फोटो नहीं खीश सकते दुबई में बाएं हाथ से खाना खाना, किसी से कोई समान लेना, बिना इजाजत के गेट खोलना, हाथ मिलाना अपराद है दुबई में भले ही नाइट पार्टी होती हों, और बहुत सारे कलब और पब हों, लेकिन वहाँ नियम है कि, आप अपनी पूरी पार्टी कलब के अंदर करें, आप वहाँ सड़कों पर कुछ भी उल्टी सीधी हरकत नहीं कर सकते, ये वहाँ के नियम के खिलाप है दोस्तों, दुनिया में दिनों दिन अपराद की घटनाएं बढ़ रही हैं, लेकिन दुबई में ऐसा नहीं है, आपको जानकर हैरानी होगी दुबई में अपरादों की संख्या 0% है, इसकी वज़े यहां के कड़े कानून है, अपराद में होने के कारण दुबई को दुनिया का सबसे सुरक्सित सहर माना जाता है तो दोस्तों आपको कैसी लगी दुबई की यह जानकारियां और कौन सी बाते आपको सबसे ज़्यादा अच्छी लगी, हमें कमेंट करके जरूर बताएं, वीडियो को लाइक, सेयर और चैनल को सबस्क्राइब करना ने भूलें